आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, in the 1930s, C.B. van Niel correctly hypothesized that oxygen atoms in the oxygen gas released by plants comes from. Okay, अब यहाँ पर हम बात करते हैं साइंटिस्ट C.B. van Niel की। अब साइंटिस्ट जो C.B. van Niel थे, उन्होंने 1930 में एक स्टेटमेंट बताया था। सबसे पहले हम बता दें कि ये क्या थे, एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे। ओके, ये क्या थे, माइक्रोबायोलॉजिस्ट। अब C.B. van Niel ने क्या दिया था अगर देखें तो उन्होंने एक्सप्लेन करा था केमिस्ट्री को, ओके, और किस चीज़ की केमिस्ट्री इन्होंने एक्सप्लेन करी, केमिस्ट्री ऑफ photosynthesis इन्होंने बताया। ओके, केमिस्ट्री ऑफ photosynthesis. हम जानते हैं कि photosynthesis प्रोसेस परफॉर्म करते हैं ग्रीन प्लांट्स। ओके, अब ग्रीन प्लांट्स photosynthesis प्रोसेस के थ्रू अपना फूड बनाते हैं। अब इस प्रोसेस में ग्रीन प्लांट्स यूज़ करते हैं H2O का यानी वाटर का, ऑल्सो ये यूज़ कार्बन डाइऑक्साइड का, एंड ये यूज़ करते हैं सनलाइट का। ओके, बेसिकली अगर देखा जाए तो ये यहाँ से अपना फूड बनाते हैं और फूड बनाने के प्रोसेस में ऑक्सीजन जो होता है ये क्या होती है, रिलीज होती है। ओके, अब यहाँ पर देखें तो ऑक्सीजन रिलीज किससे होती है, तो H2O जो होता है यानी कि हम बात करें वाटर की, तो इसी वाटर की क्या होती है, लिसिस होती है। ओके, अब ये वाटर की लिसिस को हम बोलते हैं फोटोलिसिस। ओके, फोटोलिसिस। अब फोटोलिसिस जो प्रोसेस होता है वो लाइट रिएक्शन में होता है। ओके, लाइट रिएक्शन से हम समझते हैं कि ऐसा रिएक्शन जो लाइट डिपेंडेंट हो, लाइट के प्रेजेंस में हो, और लाइट रिएक्शन में यूज़ करके लाइट एनर्जी का वाटर जो होता है ये क्या होता है, ब्रेक होता है। ओके, वाटर का क्या होता है, ब्रेक डाउन, और इसी ब्रेक डाउन में क्या होती है, ऑक्सीजन गैस एटमॉस्फेयर में रिलीज होती है। ओके, अब C.B. van Niel ने ये हाइपोथेसिस दी थी। ओके, इन्होंने क्या दी थी, ये हाइपोथेसिस दी, और ये हाइपोथेसिस में इन्होंने ये हाइपोथाइज किया कि जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन की बात हो रही है, सॉरी यहाँ पर हम कंसीडर करेंगे ऑक्सीजन के एटम को। ओके, तो इन्होंने बताया कि जो ऑक्सीजन एटम है, ओके, ये ऑक्सीजन एटम जो कि ऑक्सीजन गैस में है, ओके, वो रिलीज्ड हो रहा है प्लांट से, और प्लांट से ये रिलीज हो रहा है जो कि आ कहाँ से रहा है, वाटर से, दैट इज एच टू ओ से। तो यहाँ अगर ऑप्शन देखें तो ऑप्शन वन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। सी ओ टू से मेनली देखा जाए तो सी ओ टू रिस्पॉन्सिबल होता है ग्लूकोज के बनाने में, okay. C C six H twelve O six ये तो एंड प्रोडक्ट है, यानी ये हमारा क्या है, ग्लूकोज ही है, ओके। तो यहाँ पर देखा जाए तो जो सी ओ टू है इसका क्या होता है, फिक्सेशन होता है। तो यहाँ सी ओ टू फिक्सेशन होता है, यानी ये हमारा रॉन्ग ऑप्शन हो गया। ऑप्शन थ्री भी रॉन्ग है, एंड ओ थ्री ये हमारा कंसीडर्ड हो रहा है ओजोन में, तो ओजोन फॉर्मेशन इससे नहीं होती है। करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन वन, ओके।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।